Branch of mechanics which analyzes the effects, that is the parameters and properties of motion. ठीक है, क्या हो रहा है? मोशन हो रहा है किसी बॉडी का, ठीक है, वो बॉडी में बताऊँगा अभी आपको कौन सी बॉडी का हो रहा है। किसी बॉडी का मोशन हो रहा है, ये मान लिया हमने। अगर सिर्फ हम इंटरेस्टेड हैं इफेक्ट्स में, we are only interested in the effects, किस पे? बॉडी पर होने वाले इफेक्ट्स के बारे में इंटरेस्टेड हैं, तो ऐसी ब्रांच को बोलेंगे कि काइनेमेटिक स्टडी कर रहे हैं हम, we are interested only in the kinematics. तो उसको बोलेंगे कि ये ब्रांच ऑफ मैकेनिक्स है, सब ब्रांच ऑफ मैकेनिक्स है, मैकेनिक्स का वो वाला टुकड़ा है जो सिर्फ इफेक्ट्स के बारे में कंसर्न्ड है, तो this means that is kinematics. अब इसके अलावा क्या हो सकता है, अगर हम कोज के बारे में भी चिंतित हैं कि जो इफेक्ट्स आए वो तो ठीक है, बट उनके बिहाइंड कोज क्या था, उनके पीछे रीजन क्या था, तो वो स्टडी का पार्ट होगा, that is dynamics. अब रीजन क्या हो सकता है, किसी बॉडी के अंदर कोई चेंज आ रहा है तो उसका रीजन क्या हो सकता है, बताओ, डिस्प्ले पे लिखा हुआ है, क्या हो सकता है रीजन? एनी फोर्स। अरे चुप मत रहो भाई, बोलो, छुट्टियाँ चल रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पूरे दिन कुछ नहीं किया तो अब पढ़ेंगे ना मस्त। क्या हो सकता है रीजन बेटा, बताओ, सब लोग बताओ। फोर्स हो सकता है, इसके अलावा क्या रीजन हो सकता है वो भी बताओ, बोलो। जितने बच्चे मुझे सुन रहे हैं सब लोग अनम्यूट करो और यस बोलो, पहले ये पता चले कि बोल भी रहे हैं कि तुम्हारा माइक भी काम कर रहा है, ऐसे ही हो रहा है।
Sir. Yes, sir.
Yes sir.
हम्म,
Yes. Sir.
ठीक है, तो सब लोग हैं, राइट। अभी हम क्या बोल रहे हैं कि dynamics is a branch of mechanics. Mechanics किसकी ब्रांच थी? Mechanics was a branch of physics. अब मैकेनिक्स का एक सब पार्ट है डायनेमिक्स, जिसमें हम चिंतित हैं बॉडीज पर होने वाले इफेक्ट्स के कोज के लिए, यानी कि बॉडी पे कोई इफेक्ट हो रहा है, हमने देख लिया, उसके बिहाइंड क्या कोज था, क्या रीजन था, हम उसके बारे में चिंतित हैं, तो that is study is called as dynamics. अब इफेक्ट कोज क्या हो सकता है भाई? कोई भी external force is a cause. हमें किसी चीज को मूव कराना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस पर फोर्स लगाना पड़ेगा, इधर तो धक्का लगाएँगे या फिर उसको पकड़ के खींचेंगे। अगर पकड़ के खींच रहे हैं तो we are pulling the thing. Pull and push दोनों क्या है, फोर्स ही तो है। तो कोई भी कोज होगा that is force, ठीक है। अब ये ऐसी बॉडी, जिस बॉडी के बारे में बात हो रही है, इफेक्ट और कोज एक, अ, बॉडी पे हम डिस्कस कर रहे हैं, बोलते हैं बेटा रिजिड बॉडी। रिजिड बॉडी, ये बताओ रिजिड बॉडी होती क्या है? What is a rigid body? Rigid से मतलब क्या है? R I ji I D, rigid से क्या मतलब है?
What is a rigid body? किसी को पता है बेटा?
सर कठोर।
कठोर, देखो कि सही, मैं यही ढूंढ रहा था, कठोर ठोस बोलेगा कोई, कोई बोलेगा कठोर बोलेगा। तो लाइक हमें पता है कि रिजिड का मतलब पता है कठोर होता है या ठोस होता है। एक पत्थर को इमेजिन करो, है ना, बहुत मजबूत चट्टान है, उसको इमेजिन करो, आपने हाथ में पत्थर पकड़ रखा है तो वो क्या है, ऐसा है ना, ठोस है ना भाई।
यस सर.
एक तो आपने ये बॉल पकड़ रखी है, सपोज करो ये कोस्को की बॉल है, गायब ही हो गई, हाँ ये कोस्को की बॉल है, ये पकड़ रखी है, एक तो ये क्या है, ये दब, दब जा रही है, पिचक जा रही है, सब कुछ हो जा रहा है इसके साथ। और एक अगर आपने इसकी जगह चट्टान या पत्थर पकड़ रखा होता तो उस पत्थर से जो फीलिंग आ रही है ना आपको कि ये बहुत रिजिड है, ये बहुत कठोर है, ये बहुत ठोस है, तो उसी को बोलते हैं रिजिड बॉडी। अब रिजिड बॉडी की प्रॉपर्टी क्या होंगी जिसके बेसिस पे हम किसी भी बॉडी को बोलेंगे कि this is a rigid body. हम्म, ये देखो सब ध्यान से, एक बॉडी है ग्रीन कलर की जो मैंने ड्रॉ कर दी, ठीक है बेटा। अब इस बॉडी के अंदर कोई भी रैंडम दो पॉइंट ले लो, एक पॉइंट ये लिया, इसको मैंने P1 बोल दिया, दूसरा पॉइंट ये लिया, इसको मैंने P2 बोल दिया। इन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी, इन दोनों पॉइंट के बीच की दूरी ना तो घटनी चाहिए ना बढ़नी चाहिए, ना तो ये दूरी घटेगी ना ये दूरी बढ़ेगी। सपोज करो ये दूरी मान लो x है, है? इसकी वैल्यू मैंने x दे दी, तो आफ्टर डूइंग एनी चेंजेस इस बॉडी के साथ मैं जो मर्जी करता रहूं, जो मर्जी इस बॉडी को मैं यातनाएं दूं, परेशानी दूं, दुख दूं, बट इसके अंदर जो फोर्सेस हैं, दो, दो पॉइंट है P1 और P2, इनके बीच की जो दूरी x है दैट विल नॉट चेंज. अगर ऐसी प्रॉपर्टी है किसी भी बॉडी की तो that is called as rigid body. अब क्या हो सकता है इसके साथ, मैं क्या क्या कर सकता हूँ इस बॉडी के साथ? I can apply some external forces, मैं इसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्सेस लगा सकता हूँ। एक फोर्स लेफ्ट राइट साइड से लगा दिया F1, और उसी के बराबर दूसरा फोर्स राइट लेफ्ट साइड से लगा दिया F1। तो अब क्या होना चाहिए, अगर ये नर्म होती, अगर ये ठोस नहीं होती या फिर ये रिजिड नहीं होती तो क्या होता भाई, फोर्स लगाया, देखो ये बॉल क्या हो, फोर्स लगाने से पिचक गई, तो इसकी शेप में चेंज आ गया।
Yes sir.
तो इसमें कोई भी दो पॉइंट होते तो उनके बीच की दूरी ऐसे दबाने से घट जाती, ऐसे इसको मैं दबाता तो वो दूरी कम हो जाती है ना, और अगर उल्टा इसको खींचता तो वो दूरी बढ़ जाती। बट ये नहीं होगा, जिस बॉडी में ऐसा चेंजेस नहीं आएंगे on the application of external forces, वही बॉडी क्या होगी, रिजिड बॉडी होगी, है ना।
Rigid body.
अब रिजिड बॉडी क्या एग्जिस्ट कर सकती है, कोई बताएगा मेरे को? आर रिजिड बॉडीज थ्योरेटिकली, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल? रिजिड बॉडी क्या एग्जिस्ट करती है हमारे आसपास? हैं, एग्जिस्ट करती है क्या रिजिड बॉडीज?
अरे कुछ तो बोलो, हाँ ना, जो भी बोलो, गलत होगा तो क्या दिक्कत है?
Yes sir. Yes sir.
एग्जिस्ट करती हैं। कितने बच्चों को लगता है एग्जिस्ट करती हैं?
Yes sir.
हाँ। सही है, शाबाश। और कितने बच्चों को लगता है कि नहीं करती हैं सर? ऐसा हो नहीं सकता कि ऐसा हो जाए। हाँ ठीक है। तो मुस्कान को ऐसा लगता है, मुस्कान बताओ बेटा, खुशी को भी लगता है, क्या क्यों होता है ऐसा? आपको कैसा क्यों लग रहा है कि ऐसा एग्जिस्ट नहीं हो सकता, ऐसा पॉसिबल नहीं है सर? बताओ, जो भी आपको लगता है, जो भी मन में आ रही है बात बताओ। मुस्कान, खुशी आप बता दो। ठीक है भाई, तो इनका आंसर तो इनका सही है, जिनको ये फील हो रहा है ना कि sir rigid bodies can not exist in a practically possible नहीं है रिजिड बॉडी, क्यों नहीं है भाई? देखो मेरे पास चॉइस है ना।
सर क्योंकि अ,
हाँ हाँ बताओ बताओ खुशी बताओ।
क्योंकि सर रिजिड बॉडी जो है वो much faster than the speed body शायद इसलिए।
हम्म पता नहीं, गूगल से हेल्प ली है शायद आपने, लेकिन गलत हो गया है सब। आ, देखो ये एफ, ये पॉइंट पी वन था, ये पॉइंट पी टू था। अब इस पे जो मैं बाहर से फोर्स लगा रहा हूँ रिजिड बॉडी पे, मान लो मैं बोलता हूँ भाई मैं एक लाख न्यूटन फोर्स लगा दूँगा, एक लाख न्यूटन फोर्स इधर से लगा दूँगा, एक लाख फोर्स न्यूटन इधर से लगा दूँगा, तो दोनों फोर्स मिलके इस बॉडी का क्या बना देंगे, क्या बना देंगे? इस बॉडी का बना देंगे क्या?
सर, कुछ नहीं।
अरे नहीं, इस बॉडी का क्या बना देंगे?
पापड़।
पापड़ बन जाएगी ये बॉडी, ठीक है, मतलब ऐसे पिचक के एकदम चिपक जाएगी। टॉम एंड जेरी में नहीं होता, ऊपर से हथौड़ा मार देता है तो जेरी टॉम चिपक जाता है नीचे, वो हाल हो जाएगा इतने फोर्स से। अब देखो फोर्स की चॉइस मेरे पास है, मैंने क्या डिफाइन किया कि फो, एक्सटर्नल फोर्स होना चाहिए, ठीक है, और किसी भी परिस्थिति में चाहे जो मर्जी हो जाए इन पॉइंट्स के बीच की दूरी चेंज नहीं होनी चाहिए। अब सोचो इस बॉडी का पापड़ ही बनने को तैयार है, तो ये क्या दूरी रहेगी सेम? भाई दूरी तो जीरो हो जाएगी, पॉइंट पी वन और पी टू एक दूसरे के ऊपर आके चिपक जाएँगे बिल्कुल।
No.
तो तो ऐसी बॉडीज एक्चुअल में पॉसिबल नहीं है। रिजिड बॉडी क्या है? Rigid body is a theoretical concept, ये समझ लो। और बॉडीज होती हैं, जैसे हमारे पास आपने गैसेस पढ़ेंगे जब हम, मैं बताऊँगा, या स्कूल में पढ़ लिया होगा तो आपने देखा होगा कि आइडियल गैस नाम की एक चीज होती है। There is something called as ideal gas. Fluid में होता है आइडियल फ्लूइड, है ना। तो वो चीजें जो जिसके ऊपर आइडियल आ गया मतलब वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, that is a theoretical concept. उसके आसपास की चीजें एग्जिस्ट करेंगी। तो जैसे मान लो मैंने आपको बोला कि एक लाख न्यूटन लगा दिया, ये पापड़ बनने को तैयार है इस बॉडी का, लेकिन ऐसी बॉडीज नहीं हो सकती भाई। तो ये आप ध्यान रखो, this is a theoretical concept. बस हाँ, अप्रोक्सीमेट रिजिड बॉडीज होंगी, अप्रोक्सीमेट रिजिड बॉडी यानी कि लगभग रिजिड बॉडी है सर।
पत्थर is example. पत्थर को अगर मैं ऐसे हाथ से दबा रहा हूँ, मैं पत्थर को ऐसे हाथ से प्रेस कर रहा हूँ, ऐसे पकड़ा, मैं उसको ऐसे दबा रहा हूँ, तो उस एप्लीकेशन के लिए, उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए वो पत्थर क्या है? रिजिड बॉडी। देखो इसका एग्जाम्पल पत्थर छोड़ो, आपके आसपास घर बना हुआ है आपका, या तो ईंटों से बना होगा या फिर चट्टान से बना होगा, है ना। पहाड़ों में हम लोग चट्टान से बनाते हैं और प्लेन्स में ईंटों से बनाते हैं। तो या तो उसमें पत्थर लगे होंगे या उसमें ईंट लगी होगी। तो क्या एक ईंट के ऊपर दूसरी ईंट या एक चट्टान के ऊपर दूसरी चट्टान रखी तो क्या नीचे वाली पिचक गई? नहीं पिचकी ना।
Yes sir.
अगर वो पिचक गई होती बेटा तो क्या हुआ होता, आपका घर ही नहीं बन पाता, छत ही नहीं लगा पाते आप, 10-15 फीट ऊपर कैसे पहुँचते उसको लगा लगा के।
No
तो this means कि उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए, यानी कि घर बनाने के लिए अगर मैं ईंट को देखूँ तो ईंट is a rigid body, है ना। एप्लीकेशन मेरा क्या था, घर बनाना है सर, तो उसके प्रोस्पेक्टिव से, उस नजरिए से अगर मैं ईंट को देख रहा हूँ कि भाई मेरे एप्लीकेशन के हिसाब से तो ये रिजिड बॉडी के जैसे बिहेव कर रही है। क्यों? क्योंकि वो पिचकी नहीं, उसमें कोई कंसिडरेबल चेंजेस नहीं आए उसके डायमेंशन में, गिवन जो रेंज मेरे फोर्सेस की थी, यानी कि जितना उस पर ऊपर से ऊपर जो ईंटें लगेंगी या उसके ऊपर छत लगेगी, उसका जो प्रेशर आ रहा है, उस प्रेशर के रिस्पेक्ट में अगर देखूँ तो मेरी ईंट पिचक नहीं रही है। तो this means उस एप्लीकेशन स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से ईंट is a rigid body, ठीक है। अब ईंट को मैं चट हथौड़ा मार दूँ तो टूट भी जाती है, है ना। तो फिर क्या, फिर तो जितना मर्जी दूर ले जाओ टुकड़ों को, फिर तो P one P to क्या, P1 को आप मैं अपने घर ले आया, P2 आप अपने घर पे रखो, तो उसमें किलोमीटरों की दूरी हो जाएगी। और यहाँ तो नेग्लिजिबल चेंजेस की बात नहीं होती। तो ईंट घर बनाने तक की एप्लीकेशन के लिए रिजिड बॉडी है, उसके अलावा उसके साथ और दुर्व्यवहार करोगे तो वो रिजिड बॉडी नहीं। तो क्या होगा कि अप्रोक्सीमेट रिजिड बॉडीज एग्जिस्ट करेंगी और हमारी एप्लीकेशन के हिसाब से जो हम किसी भी ऑब्जेक्ट से चाहते हैं, अगर उसके हिसाब से उसके अंदर कंसिडरेबल चेंजेस नहीं आ रहे, यानी कि इसकी डायमेंशंस में कंसिडरेबल चेंजेस नहीं आ रहे, तो हम उसको बोलेंगे कि it is rigid body, है ना। और उसके अंदर बैक ऑफ द माइंड क्या चलना चाहिए कि हम एब्सोल्यूट रिजिड बॉडी की बात नहीं कर रहे, हम बात कर रहे हैं कि it is an approximate rigid body as far as far as our requirement is concerned, ठीक। चलो भाई, अब बात करते हैं आगे, मोशन और रेस्ट। आपको समझ आया मैकेनिक्स में दो बातें थी, एक काइनेमेटिक्स थी, मतलब आप सिर्फ इफेक्ट्स की बात कर रहे हो, एक थी डायनामिक्स, यानी कि आप इफेक्ट्स की भी बात कर रहे हो सर, बट साथ साथ में आप कॉजेज के बारे में भी कंसर्न हो, यानी कि क्या फोर्सेस लगे या फिर वो इफेक्ट्स किस किसकी वजह से आए, तो कॉजेज के बारे में तो डायनामिक्स है। ये बात याद रहे तो भी ठीक है, ना रहे तो भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कहीं काम नहीं आएगी। जो मेन बात है वो ये है कि what is motion and what is rest. आप मेरे को बताओ कि आप जो है अभी रेस्ट पे हो कि मोशन में हो?
सर
अभी आप रेस्ट पे हो कि मोशन में हो?
सर रेस्ट में।
सर रेस्ट में।
अभी आप रेस्ट पे हो। कितने बच्चों को ये बात सही लग रही है कि आप रेस्ट पे हो?
कितने बच्चों को ये बात लग रही है? ठीक है। और कितने बच्चों को ये लग रहा है कि सर मैं मोशन में हूँ, रेस्ट में नहीं हूँ? सब पार्टिसिपेट करो भाई, झूठ ये थोड़ी चल रहा है कि आपको कोई आपको कोई पनिशमेंट थोड़ी दे रहा है। तो पाँच बच्चे थे जो मोशन के उसमें थे और चार आ गए किसमें? रेस्ट के पक्ष में। बाकी बच गए हम लोग चार और पाँच नौ और दो में ग्यारह। बीस बच्चे बच गए यार, तुम सारे क्लास छोड़ दो फिर, सारे ड्रॉप कर दो। पार्टिसिपेट करना है, हंड्रेड परसेंट पार्टिसिपेशन रहेगा तभी आपको चीजें याद रहेंगी। ये मत सोचो कि आप वोटिंग नहीं करोगे, पार्टिसिपेट नहीं करोगे तो अभी तो इजी चीजें चल रही है, मोशन है, रेस्ट है, वन डी टू डी। जब बात आएँगी इसकी पोलराइजेशन की आएगी, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स की आएँगी, फिर मॉडर्न फिजिक्स में आपके पास एटम आ जाएगा, उसके ऑर्बिटल्स की बातें शुरू हो जाएँगी। तो वो याद रखने का तरीका यही है कि आप क्लास में पार्टिसिपेट करो। ठीक है, मैग्नेटिज्म आएगा, आप मैग्नेटिज्म को फील ही नहीं कर पाओगे। अभी तो रेस्ट मोशन में आप चीजें देख पा रहे हो, मैग्नेटिज्म क्या है, सब हवा में हो रहा है, उसके सारे थ्योरेटिकल कंसेप्ट डिजाइन है कि उसको कैसे फील किया जा सकता है। तो फील करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, तैयार तो होना चाहिए ना भाई, कि आप जैसे होता है ना कि आप महसूस तो वही कर सकता है सेटिस्फेक्शन को जो एटलीस्ट रेडी हो, लर्न भी वही कर सकता है जो एटलीस्ट रेडी हो लर्न करने के लिए। अभी सब लोग अपना वोट देंगे, पहले सिर्फ वो बच्चे हाथ ऊपर करो जो कह रहे हैं कि you are at rest, जिनको ये लगता है कि वो रेस्ट में है। हाँ ठीक है, अब अब वो बच्चे हाथ ऊपर करो जिनको लगता है कि मोशन में है। सही है। तो अब देखो रेस्ट में भी बच्चों ने हाथ ऊपर किया और मोशन में भी, ठीक है। तो कोई बच्चा मेरे को ये बताओ कि why you are in motion. Motion का मतलब है कि आप किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी से या गति से या स्पीड से मूव कर रहे हो, है ना। मोशन का मतलब है you are changing your position with respect to time, और रेस्ट का मतलब है you are not changing your position with respect to time. तो कोई भी बच्चा रैंडमली मेरे को ये बताएगा, हाथ ऊपर करेंगे कि जो ये बताएगा कि सर मोशन में क्यों है। हाँ चल बताओ।
Yes sir.
हाँ बताओ वाई आपको ऐसा क्यों लगता है कि मोशन में है हम?
क्योंकि हम अर्थ अर्थ का पार्ट है और अर्थ सन के अराउंड घूमती रहती है और अब अपनी ऑर्बिटल में घूमती रहती है।
सही बात है, ठीक है। नैन्सी आपको क्यों लगता है बेटा कि हम मोशन में हैं? नैन्सी की आवाज नहीं आ रही। चलो अब ये बताओ कोई बच्चा मेरे को कि रेस्ट पे क्यों हो आप, जिन्होंने रेस्ट के लिए वोट किया था, रेस्ट अनम्यूट करके बताओ सीधा। सिमरन आप बता दो।
सर क्योंकि अभी हम फिक्स हमारी एक फिक्स्ड पोजीशन है जिस पे हम बैठे हैं।
सही बात। तो मैं बोलूँगा कि देखो, जिन बच्चों ने बोला कि सर हम मोशन में हैं, वो भी सही है। जिन्होंने बोला कि सर हम रेस्ट में है, वो भी सही है। तो अब कुछ ऐसी हिडन चीज़ होगी जिसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे। देखो, वही डिफाइन करेंगे और उसके हिसाब से बताऊँगा दोनों गलत क्यों थे और दोनों ही सही क्यों थे। देखो भाई, रेस्ट का मतलब तो होता है कि you are not changing your position with respect to time, ठीक है? और टाइम भी जैसे जैसे समय बदल रहा है तो आप अपनी पोजीशन किसके रिस्पेक्ट में चेंज नहीं कर रहे, अपने आजू बाजू की सराउंडिंग्स के रिस्पेक्ट में, है ना? सराउंडिंग्स। अब तीन चीज़ें होंगी, एक तो बेटा पोजीशन, सराउंडिंग्स एंड टाइम, इधर भी पोजीशन, सराउंडिंग्स एंड टाइम, ये तीनों चीज़ें डिसाइड करेंगी हमें कि हम मोशन में हैं या हम रेस्ट में हैं। तो टाइम के साथ तो हम देखेंगे जैसे जैसे समय बदलता है वैसे वैसे मैं पोजीशन अपनी चेंज कर रहा हूँ या नहीं कर रहा। If I am changing my position with respect to surrounding, this means I am in a motion. अगर मैं नहीं कर रहा अपनी सराउंडिंग्स के साथ, जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है आगे, तो I am at rest. तो जिन बच्चों ने बोला कि यार कि सर हम जो है रेस्ट में हैं, तो वो कुछ अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे होंगे कि मैं तो अपने कंप्यूटर या लैपटॉप के आगे या फोन के आगे बैठा हुआ हूँ और ऐसे पढ़ रहा हूँ, है ना, तो मैं तो अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रहा, तो this means I am at rest. तो बिल्कुल सही बात है भाई, तुम रेस्ट पे हो। फिर जिन्होंने ये कहा कि सर हम तो मोशन कर रहे हैं, उन्होंने एक और आगे स्टेप पे जाके ये फील किया कि चलो मैं जो है पढ़ तो रहा हूँ, पर मैं पढ़ किस पे रहा हूँ, मैं अर्थ पे बैठा हूँ, और अर्थ कितने कितने एंगल पे टिल्टेड है, कोई बताएगा what is the tilt of earth, कितने पे है भाई? मैग्नेटिक और इसमें कितना डिफरेंस है, पढ़ा होगा फिजिक्स में ही पढ़ा होगा। मैग्नेटिक एक्सिस और जियोग्राफिकल एक्सिस में कितने डिग्री का एंगल है, शायद साढ़े तेईस डिग्री का है, है ना, 23.5 इतने डिग्री पे टिल्टेड है, और ये कंटिन्यूअस रोटेशन में भी है, है ना, अपने ही एक्सिस पे रोटेशन में है। और अगर सन को भी ले लो, अगर सूरज को भी आप ले लो, तो सूरज के अराउंड भी ये ये सूरज है, इसके अराउंड भी ये क्या कर रही है, ये रेवोल्यूशन कर रही है अपने ऑर्बिट में। तो उन लोगों को ये पता चला कि यार हम, कि सर हम तो जो है मूव कर रहे हैं अर्थ के अराउंड, हम मूव कर रहे हैं किसके अराउंड, सन के अराउंड, तो हम मोशन में है। तो दोनों की बात सही है, बस बात फर्क क्या है, देखने के नजरिए का फर्क है। अगर आप स्पेस से देख रहे हो, मान लो आपका व्यूअर जो है वो स्पेस में है, if you are viewing it from the space, outside space, तो आप बोलोगे कि सर मैं तो मोशन में हूँ। अगर आप सिर्फ अपनी सराउंडिंग्स को देख रहे हो तो बोलोगे सर मैं रेस्ट में हूँ। दोनों ही दोनों बात सही है। तो हमें पता चलेगा कि it is combined property, rest और मोशन वो किसकी कंबाइंड प्रॉपर्टी है, ऑब्जर्वर एंड ऑब्जेक्ट की। ये ऑब्जर्वर कहाँ पे है और ऑब्जेक्ट किस स्थिति में है, इससे हमें आइडिया लगेगा कि what is our state of rest और ऑफ मोशन। ठीक, अब इससे दो कंक्लूजन ये निकलेंगे कि there is nothing like absolute motion and there is nothing like absolute rest. कोई एब्सोल्यूट रेस्ट नाम की चीज नहीं होती और ना ही कोई एब्सोल्यूट मोशन नाम की चीज होती है। हमेशा चीजें होती है रिलेटिव रेस्ट या फिर रिलेटिव मोशन।
अब रिलेटिव मतलब कि किसी चीज़ के रिस्पेक्ट में, और वो चीज़ क्या है? वो है हमारी सराउंडिंग्स। जो आप सराउंडिंग्स लोगे, उसके हिसाब से आप डिसाइड करोगे। जैसे जिन बच्चों ने बोला कि सर हम रेस्ट पे, उन्होंने अपने आसपास के फ़ोन, कंप्यूटर, लैपटॉप या टेबल, चेयर या आसपास की दीवारें, कमरे, उनको सराउंडिंग्स कंसिडर किया। तो this means उन्होंने कहा कि सर हमें लग रहा है कि we are not changing our position with respect to all these surroundings, तो वी आर एट रेस्ट. जिन्होंने ये बोला कि sir we are in motion, तो उन्होंने देखा कि सर अर्थ है, फिर ग्लोब है, फिर और चीज़ें हैं, तो उन्होंने देखा कि नहीं सर हम तो मोशन में है, तो उनका व्यू पॉइंट था थोड़ा दूर की सराउंडिंग्स देख रहे थे। ये जिन्होंने इमीडिएट सराउंडिंग्स को देखा, उन्होंने बोला कि sir we are in a position of rest. तो ये चीज़ें क्या होती है? इनर्शिया। इनर्शिया क्या होता है भाई? इनर्शिया कोई बताओ इनर्शिया क्या होता है, फिर मैं बताऊँगा। एक नया टर्म है इनर्शिया। What is inertia? मैं बताता हूँ। अभी ठंड है ना, अभी ठंड है ना सबके घर पे, या कोई गर्मी में भी है? कोई गर्मी सबके घर पे ठंड है।
Yes sir.
अब सुबह सुबह उठते टाइम जो फील करते हो टाइम है, है ना, सुबह सुबह उठते टाइम ये लगता है ना कि बस पाँच मिनट और, बस दस मिनट और, बस थोड़ी देर और, तो बस वही इनर्शिया है, उसी को बोलते हैं इनर्शिया। आपका इनर्शिया क्या होता है? रजाई से बाहर निकलने का इनर्शिया है। किसी भी फ़िज़िकल वर्ल्ड की कोई भी मास है, anything any matter that has mass, उसके पास इनर्शिया क्या होगा? इनर्शिया ऑफ़ मोशन होगा, है ना। जैसे आपका क्या है, रजाई से बाहर निकलने का आलस, वही किसी भी मास के पास आलस होगा unless there is some force applied. जैसे आपके घर वाले मम्मी पापा आपको धक्का मार मार के उठाते होंगे कि बेटा उठ जा, अब तो उठ जा, नहीं तो तेरी खैर नहीं है। तो वही इनर्शिया हम कैसे, हम एक बॉडी को कैसे पुश कर सकते हैं? With the help of some force, है ना। With the help of some force हम एक मास एम को या तो मोशन में डाल सकते हैं या फिर मूविंग मास को रेस्ट पे ला सकते हैं, है ना। उसकी वेलोसिटी को चेंज करने के लिए हम फोर्सेस अप्लाई करते हैं। तो जो भी उसकी स्थिति है, जब तक फोर्स नहीं लगेगा, जब तक कोई भी एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स किसी भी मास पे नहीं लगेगा, तो its position will, its velocity will not change. चाहे वो मोशन में रहे तो कंटिन्यूअस मोशन में रहेगा जब तक उसको कोई रोकने वाला फोर्स ना लगे, या फिर वो रेस्ट पे है तो तब तक उसको धक्का मार के कोई चलाने वाला फोर्स नहीं मिलेगा तो वो रेस्ट पे ही रहेगा। तो this property of mass, this property of mass is called as inertia. वो इनर्शिया दोनों चीजों का हो सकता है, इनर्शिया ऑफ मोशन और इनर्शिया ऑफ रेस्ट। मोशन का भी इनर्शिया हो सकता है और रेस्ट का भी इनर्शिया हो सकता है। चलती हुई चीजों को रोकने के लिए हमें फोर्स लगाना पड़ेगा, this means they are in inertia of motion. रुकी हुई चीजों को हमें चलाने के लिए फोर्स लगाना पड़ेगा, this means they are in inertia of rest. ठीक है, अब देखो, हमने बात करी कि रिलेटिव चीज़ है, एब्सोल्यूट मोशन कुछ नहीं होता, एब्सोल्यूट रेस्ट कुछ नहीं होता। There is always some relation between the observer and the object. तो ऑब्जर्वर कहाँ बैठा है, किस हिसाब से चीज़ों को देख रहा है, उस हिसाब से वो डिसाइड करेगा कि मैं मोशन में हूँ या रेस्ट में हूँ। उसी हिसाब से कैलकुलेशंस हो जाएँगी सारी की सारी, किसकी, मैकेनिक्स की, ठीक है। अब हम वन डी मोशन पढ़ रहे हैं, देखो भूलेंगे नहीं, हम पढ़ रहे हैं motion in a straight line. अब स्ट्रेट लाइन मोशन में देखो, एक ऑब्जर्वर बैठा हुआ है पेड़ के नीचे, दिखा सबको,
यस सर.
के सामने से बस गुजर गई, ये बस चली गई आगे, उसने देखा यार बस मोशन में है, बस मूव कर रही है, तो बस क्या कर रही है, bus is changing its position with respect to this observer. तो इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में ये बस क्या है, कंटिन्यूअसली जैसे जैसे समय अपनी आगे बढ़ता जा रहा है उस हिसाब से ये मोशन, ये जो बस है, it is changing its position with respect to the observer. तो इसने देख के बोला कि bus moved away from tree, उसने देखा कि यार बस जो है ट्री से दूर चली गई। अब इसने क्या किया, the person compare the position of bus with respect to the position of tree, उसने कंपेयर किया तो उसे ये नजर आया कि यार ये दूरी तो हमेशा ये बढ़ती जा रही है जैसे जैसे समय, तो इसने बोला कि with reference to origin position of the bus changed. फिर उसने कंक्लूजन दिया कि बस is in motion, उसको ये फील हुआ कि बस मोशन में है, ठीक है। उसने ओरिजिन क्या लिया, ओरिजिन इसने लिया ट्री को, तो ट्री के कंपैरिजन में उसने बता दिया कि this bus is in motion. फिर देखो अब ये ऑब्जर्वर भाई साहब बैठ गए बस के ऊपर, ऑब्जर्वर बैठ गया बस के ऊपर और अब ये ऐसे देख रहे हैं नीचे मुँह करके बस को, ठीक है। अब ये दुनिया को देख ही नहीं पा रहे, तो ये क्या करेंगे, बस के साथ चले जा रहे हैं आगे। तो अब ये देखेंगे, क्या बोलेंगे ये बस के हिसाब से कि बस क्या है, बस रेस्ट में है सर। ये बोलेगा कि सर बस जो है रेस्ट में है, ठीक है। तो इसको बस को देखेगा तो ये फील होगा कि बस रेस्ट में है, और अगर ये बस पे बैठ के ट्री को देखेगा तो फिर कहेगा कि हाँ बस तो मोशन में है, क्यों, क्योंकि ट्री दूर जाता जा रहा है। तो ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट ये डिफाइन करेंगे कि हम रेस्ट में हैं या मोशन में हैं, ठीक है। वेलोसिटी भी हम उस हिसाब से डिसाइड करेंगे, हमारे ऑब्जर्वर के हिसाब से वेलोसिटी किसकी होती है, ऑब्जेक्ट की। अगर इस केस में जो ये केस है, ये वाला बताया आपको कि बस में बैठा हुआ था और ये दूर चली गई बस, जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा तो बस बस इसके साथ दूर गई है, है ना, ये बैठा हुआ था बस के साथ ये आगे चला गया। तो इससे हमें क्या साबित हुआ कि यार अगर ये बस को देख रहा है तो मैं फिर डिफाइन करूँगा कि इस ऑब्जर्वर के रिस्पेक्ट में बस की वेलोसिटी क्या है, है ना। With respect to this observer bus की वेलोसिटी क्या है, वो है जीरो। और विद रिस्पेक्ट टू ट्री अगर बस की वेलोसिटी देखूँ तो फिर वो कोई वेलोसिटी आएगी, क्योंकि इसने कुछ टाइम के अंदर ये इतनी दूरी तो तय कर ली। अगर इसमें टेन को डिवाइड कर दूँ मान लो दो सेकंड में, तो ये फाइव मीटर पर सेकंड आ जाएगा, अगर ये दो सेकंड में इसने ये दूरी तय की होगी। तो फिर हम डिफाइन करते हैं with reference to some point, और वो पॉइंट क्या होगा, that is nothing, most of the time it will be our observer only, ठीक।
तो रिलेटिव चीज़ है, ये समझ आ गया मोटा मोटी ये सारी बातें यही लिखी हुई हैं, इनको जब नोट्स पढ़ेंगे तो यहाँ से समझ आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोगों को एक चीज़, नई चीज़ पता पड़ी कि देखो, पहला क्या था? ऑब्जर्वर, दूसरा था ऑब्जेक्ट, तीसरा है ना, दो चीज़ तो ये हो गई।
ऑब्जेक्ट.
अगर दूसरे हिसाब से देख तो एक तो था ऑब्जेक्ट, एक उसकी सराउंडिंग और तीसरी थी टाइम।
यस सर.
अब एक चीज़ हम ये भी डिफाइन कर सकते हैं ना कि हम जिस पॉइंट के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं उसको डिफाइन कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ़ द टाइम हम क्या ओरिजिन डिफाइन करेंगे। अब वो ओरिजिन ऑब्जर्वर के पास हो सकता है या किसी थर्ड ऑब्जेक्ट के पास हो सकता है, ठीक है। तो एक फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस नाम की चीज़ होती है। ये जैसे जैसे प्रॉब्लम्स आएँगी मैं आपको इसको मतलब करता जाऊँगा कि यार क्या फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस है। फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस क्या होता है? जिसके रिस्पेक्ट में हम चीज़ों को काउंट करते हैं, जिसके रिस्पेक्ट में हम देख रहे हैं चीज़ों, ठीक है। जिसके रिस्पेक्ट में हम ये देख रहे हैं कि चीज़ जो वो बॉडी है वो मोशन में है या बॉडी रेस्ट में है, ठीक है। अब देखो पिछले वाला प्रॉब्लम था बेटा, यहाँ देखो, यहाँ पे फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस यानी कि जिसके रेफरेंस में मैं प्रॉब्लम को लूँगा, अगर वो मैं अर्थ को मान लूँ, ये धरती है ना इसके आसपास जहाँ पेड़ उगा हुआ है, अगर मैं इसके रेफरेंस में बस को देखूँ तो क्या बस मूव कर रही है? भाई अर्थ के रिस्पेक्ट में देखूँ तो बस मूव कर रही है क्या अर्थ पे?
No sir. No sir.
No sir, अरे अर्थ लिखा था उसको मत देखो भाई, ये अर्थ यही है जिस धरती पे ये पेड़ उगा है, तो धरती के ऊपर ही तो घूमती हुई जा रही है ऐसे आगे, तो, तो इसके हिसाब से मोशन में है ना, अर्थ के हिसाब से ये बस मोशन में है।
Yes sir.
तो अगर अगर मेरा frame of reference, frame of reference कुछ नहीं होता, जिसके रेफरेंस में यानी जिसके रिलेशन में मैं चीजों को देख रहा हूँ कि वो मोशन में है या रेस्ट में।
Yes sir.
अगर अर्थ को मैंने लिया फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस तो मुझे पता चला कि बॉडी या बस मूव कर रही है, ठीक है। अगर वही फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस मान लो कि इसको इस लड़के को ले लूँ, है ना, चश्मे वाले लड़के को मैं अगर फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस ले लूँ अपना, तो मुझे क्या पता चलेगा कि ये बस जो है इस इस लड़के के रिस्पेक्ट में मूव कर रही है, नहीं कर रही, नहीं कर रही।
No sir.
तो अगर मैं बोलूं कि फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस मेरा ये ऑब्जर्वर है, तो फिर मैं बोल दूँगा बस इज़ इन रेस्ट. तो जैसे जैसे मेरा फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस यानी कि जिसके रिस्पेक्ट में मैं देख रहा हूँ वही चीज मेरी क्या है, फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस। ये हाईफाई टर्म है, उसका अंग्रेजी शब्द है कि फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस। मेन मुद्दा पकड़ो रेफरेंस, रेफरेंस मतलब in relation to which thing. Earth है, अर्थ के रिलेशन में देखूँगा तो बस मूव कर रही है, और ऑब्जर्वर के रिलेशन में देखूँगा, इस लड़के के रिलेशन में, तो बस रेस्ट पे है। और यही बात हमने पिछली स्लाइड में पढ़ी थी कि भाई ये जो है ये एब्सोल्यूट टर्म्स नहीं होती, ना तो कोई चीज होती है एब्सोल्यूट रेस्ट नाम की, ना ही कोई चीज होती है एब्सोल्यूट मोशन नाम की। तो this means भाई हम लोग ये डिफाइन कर रहे हैं कि एनी ऑब्जेक्ट, इस इस एग्जांपल में ये बस, ये बस एक ऑब्जेक्ट है, ये सेम टाइम पे रेस्ट में भी है और मोशन में भी है, बस डिफरेंस इतना है कि हमारा फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस क्या है। अगर फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस अर्थ है तो हम बोलेंगे this bus is in motion. अगर फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस ये हमारा छुट्टी गिरी, छुट्टी हो रखी है जिस लौंडे की ये है, तो this means bus is in rest.
तो अगर इस बच्चे के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं तो ये रेस्ट में है और अर्थ के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं तो ये मोशन में है। और यही बात कहती है क्या, एब्सोल्यूट रेस्ट और एब्सोल्यूट मोशन नाम की कोई चीज नहीं होती। There is always something called as relative rest और रिलेटिव मोशन। अब रिलेटिव से मतलब क्या हुआ कि हम किसी न किसी चीज के रिलेशन में देख रहे हैं, वो चीज क्या है जिसके रिलेशन में देख रहे हैं, that is nothing but frame of reference. जिस फ्रेम के रेफरेंस में, जिसके रेफरेंस में देख रहे हैं उसी के रिलेटिव देखते हैं। तो इसी से आया रिलेटिव शब्द, जो रिलेटिव वर्ड आया ना, ये इस रेफरेंस की वजह से आया कि जिसके रेफरेंस में या जिसके रिलेशन में आप देखोगे वही हमें डिफाइन करेगा कि ये रिलेटिव मोशन है या फिर रिलेटिव रेस्ट है। समझ आया सबको?
Yes sir.
Yes.
अब इसी चीज के हिसाब से हम डिफाइन करते हैं, जैसे ये, ये अब मैथमेटिक्स की बात आ गई, फिजिक्स से दूर गए थोड़ा सा, कि जीरो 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 क्या होगा, थ्री डी कार्टेशियन सिस्टम में zero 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 is our by default origin, जिसको डिफॉल्ट ओरिजिन बोलते हैं, जीरो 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 होगा। बस यही है रेफरेंस फ्रेम की बात। अब करते हैं type of motion. Type of motion क्या हो सकता है? फ्रेम ऑफ रेफरेंस मान लो अगर सिर्फ X axis is a frame of reference, कि सारा का सारा मोशन सिर्फ एक्स एक्सिस के अलोंग होगा, है ना, इधर जाएगा इधर जाएगा, कुछ भी होगा एक्स एक्सिस के अलोंग होगा, एक्सेलरेट करेगा, स्लो डाउन करेगा, स्टॉप करेगा, जो मर्जी करेगा, बस उसमें एक ही एक्सिस इन्वॉल्व होगा। तो this means it is one D motion, this means it is motion in one dimension, या फिर this is motion in a straight line. अगर यही सारा खेल किसी प्लेन में हो, यानी कि दो एक्सिस इन्वॉल्व हो जाएं, एक तो एक्स एक्सिस और एक वाई एक्सिस, तो फिर उसको बोलेंगे टू डी मोशन, या फिर बोलेंगे मोशन इन टू डायमेंशन, या बोलेंगे मोशन इन अ प्लेन। इसमें क्या एग्जांपल आता है? प्रोजेक्टाइल मोशन पढ़ा होगा, थोड़ा थोड़ा सुना होगा। सबसे पहले दुख दर्द फिजिक्स में प्रोजेक्टाइल मोशन ही देता है। प्रोजेक्टाइल मोशन, किसी भी चीज को ऊपर फेंक दो, है ना, उस पे क्या होना चाहिए, एक डायरेक्शन में उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट रहनी चाहिए और दूसरी डायरेक्शन में उस पे कांस्टेंट एक्सेलरेशन लगना चाहिए।
Yes, sir.
वही डिफाइन हो गया प्रोजेक्टाइल मोशन का। तो projectile motion is an example of two D motion, यानी मोशन इन ए प्लेन, ठीक है। और उसका प्लेन क्या होगा, वर्टिकल होगा भाई। अब देखो यही बात इन जनरल, अगर छोड़ो सारा खेल, नहीं टू डी है ना थ्री वन डी है, कुछ भी है, तो अगर ऐसा जनरल मोशन है तो that is called as three D motion, कि जिसमें सारे के सारे एक्सिस इस्तेमाल हो जाएं, कोई भी रैंडम मोशन एक्स वाई और जेड के अलोंग हो रहा है तो that is called as motion in three dimensions. तो मोशन इन थ्री डायमेंशंस की जितनी भी इक्वेशन हो, वैसे शायद हमारे सिलेबस में ये थोड़ा बहुत आएगा, टच में तो आएगा नहीं, तो मोस्टली हम टू डी में खेल खत्म कर देते हैं इलेवेंथ में। तो थ्री डी के जो इक्वेशंस हैं वो टू डी पे भी लगेंगी, और टू डी की इक्वेशंस में अगर आप एक डायमेंशन को खत्म कर दो तो वन डी वाली आ जाएंगे, ठीक है। ये करना जानोगे तो समझ आ जाएगा। मैं जब जनरल केस डिराइव कर लिया तो स्पेशल केसेस तो उसके सब पार्ट होते हैं। तो वन डी, टू डी और थ्री डी ये समझ आया। अब बात करते हैं आगे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की। ये फिर से बताओ आप सब लोग, what is distance and what is displacement? What is distance, what is displacement? Leena.
बोलो लीना
सर जो sir distance travel by length of path in a particle.
ठीक है।
और जो सर डिस्प्लेसमेंट होता है sir travel in a shortest length from the initial velocity to fixed velocity.
Initial initial point to final point. देखो हमें क्या करना है, कोई और बच्चा सही करेक्ट करेगा इनको? हाँ प्रोमिला आप बताओ।
सर जब ऑब्जेक्ट ओरिजिनल पाथ पे मूव करता है तो वो डिस्टेंस होता है और जब वो शॉर्टेस्ट पाथ लेता है तो वो डिस्प्लेसमेंट होता है।
ठीक है, पार्शियली करेक्ट है दोनों की बात। मुझे मुझे लगता है लीना भी यही बताना चाह रहे थे। आ, अंकिता बताओ बेटा।
Shortest distance covered by the body uh, from initial position to the final position is called
Is called, ठीक है, is called displacement. ठीक है चलो, तो आपने सही बताया कि इनिशियल पोजीशन से फाइनल।
और
हाँ लीना बता रहे थे कुछ।
यस सर सर जो डिस्टेंस ट्रैवल बाय पार्टिकल होता है सर वो पॉजिटिव होता है सर हमेशा, और जो डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल बाय पार्टिकल होता है सर वो नेगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है और जीरो भी होता है।
सही बात है। और इसके इससे मिली जुली बात एक और होती है क्या?
ये डिस्टेंस स्केलर क्वांटिटी होती है और ये वेक्टर क्वांटिटी होती है।
वेक्टर क्वांटिटी होती है। ठीक है चलो अब मैं बताता हूँ इसको कि ये क्या है पूरा सीन इसका। मोस्टली सिंपल ही है, देखो सब लोग ध्यान से सुनेंगे, एक बार सुन लेंगे दिमाग में घुस जाएगी बात। पहली बात डिस्प्लेसमेंट, दूसरी डिस्टेंस, दूसरी बात डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्टेंस तो वो दूरी है जो मैं एक्चुअल में कवर कर रहा हूँ, उस सबको जोड़ जाड़ लूँ तो that will be distance. और इसके जोड़ने से एक स्केलर वैल्यू आएगी, स्केलर वैल्यू आएगी यानी कि कुछ मैग्नीट्यूड आएगा, तो वो स्केलर क्वांटिटी है और उसी को बोलूँगा मैं डिस्टेंस। और डिस्प्लेसमेंट क्या है? इनिशियल पॉइंट एक था ये, ठीक है, मान लो मान लो मैं इस पॉइंट से चलता हूँ, this is my home, यानी आपका घर है ये। दूसरा पॉइंट ये है, this is school, ठीक है, ये आपका स्कूल है। अब आप जो निकले घर से अपने और फिर ऐसे टहलते हुए टहलते हुए घूमते फिरते हुए चले गए स्कूल, ठीक है। तो ये जो आपने ग्रीन कलर का जो पाथ ट्रेवल किया, जो ग्रीन कलर का जो पाथ दिख रहा है, इतनी दूरी आपने तय करी। अगर मैं एक धागा लूँ और इस धागे पे, इस रास्ते पे बिछाता चला जाऊँ, तो उस धागे की जो लेंथ आएगी उसको सीधा करके नाप लूँ तो वो क्या है, that is called as distance travelled. जो पूरा पाथ था उसकी जो एक्चुअल लेंथ है, है ना, तो वो क्या होगी, डिस्टेंस ट्रेवल्ड है। डिस्टेंस कितना हुआ। और डिस्प्लेसमेंट मुझे देखना है तो कुछ नहीं करूँगा मैं, सीधा इसको पकड़ूँगा, एक वेक्टर यहाँ से होम से लेके और एक वेक्टर ड्रॉ कर दूँगा बिल्कुल सीधा, कहाँ की तरफ, स्कूल की तरफ। होम के पास मेरा इसका टेल होगा और स्कूल के पास इसका हेड होगा। तो इस वेक्टर की जो लेंथ होगी, या इस वेक्टर को ही, यही वेक्टर है वो, जिसको हम डिस्प्लेसमेंट वेक्टर बोलते हैं। क्योंकि एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये एक डायरेक्शन का भी सेंस दे रहा है। कहाँ से? इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक। डायरेक्शन भी बता रहा है और मैग्नीट्यूड भी बता रहा है। Magnitude will be nothing but the length of this vector. इस इस वेक्टर की जो लेंथ है वही क्या बताएगी? वही होगा magnitude of the displacement vector. और दूसरा जो है मेरे पास, दूसरा जो है वो क्या है? जो ग्रीन कलर का है, ग्रीन कलर वाला एक्चुअल डिस्टेंस कवर्ड। तो मान लो मैं आपको बोलता हूँ कि आपका स्कूल आपके घर से दो किलोमीटर दूर है, तो मैं क्या बता रहा हूँ? वो डिस्टेंस बता रहा हूँ या डिस्प्लेसमेंट बता रहा हूँ?
Sir distance.
Distance बता रहा हूँ। देखो आप ऑटो में बैठ के जाते होंगे, साइकिल पे कुछ बच्चे जाते होंगे, कुछ बच्चों के स्कूल पास में होंगे तो पैदल जाते होंगे, कुछ बच्चे बस में जाते होंगे या और भी तरीकों से जाते होंगे जैसे भी। तो आप जो एक्चुअल रास्ते से जा रहे हो तो आप क्या कवर कर रहे हो? You are covering the distance, है ना?
Distance.
आप डिस्टेंस कवर कर रहे हो। और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा?
Yes sir.
डिस्प्लेसमेंट ये होगा कि मेरा स्कूल उस तरफ है, बिल्कुल उंगली करके ऐसे दिखाऊं कि मेरा स्कूल वहां डायरेक्शन में, तो वहां पे एक सीधी रेखा खींच दो, बिल्कुल सीधी, बिल्कुल स्ट्रेट। तो उसकी लेंथ जो होगी that will be the magnitude of my displacement vector. या जो वेक्टर आप वहां से ड्रॉ कर दो, इमेजिन करो कि ऐसा वेक्टर है जिसकी टेल आपके घर पे है और उसकी चोंच या फिर उसका हेड जो है that is in your school, तो वो वेक्टर क्या है? That is displacement vector. अब देखो एक चीज और फील कर पाओगे, आप पहाड़ों में रहते हो, एक पहाड़ बना लेते हैं बीच में, ठीक, फिर और अच्छे से फील कर पाओगे। ये पहाड़ है बेटा बीच में, ठीक है। अरे मेरे पहाड़ को क्या हो गया? हाँ ये पहाड़ है, ठीक है। इधर आपका घर है और इधर आपका स्कूल है। अब जो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है ना, अगर आपको घर से स्कूल जाना है तो ये पहाड़ लांग के जाना पड़ेगा, ऐसे जाओगे, ठीक।
Yes sir.
ये तो हुआ क्या मेरा डिस्टेंस,
डिस्टेंस.
और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा?
Yes sir.
ये होम से लेके ना पहाड़ को चीरते हुए बिल्कुल सीधा ऐसे वेक्टर बना दो, that is displacement vector.
Displacement.
Generally इसको एस से लिखते हैं, एस से लिखते हैं। तो अब देखो इसमें ये डिफरेंस आ गया बेटा कि ये पहाड़ जो है ना, म्यूट करो बेटा रीमा, आप एक, एक हो रहा है, रीमा आप देवी आप म्यूट करो बेटा अपने आप को, हाँ ठीक है। अभी देखो, हम्म, तो एक स्टार्टिंग पॉइंट होम था और स्कूल तक मैं गया, ठीक है। तो इस पहाड़ को चीरते हुए भी मेरा वेक्टर जा सकता है, हमें ये मतलब नहीं है कि बीच में कोई ऑब्जेक्ट है नहीं है क्या है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट का क्या होगा कि सीधी रेखा हो, अब वो बीच में चाहे कुछ भी आता रहे, तो that is the shortest path, है ना भाई। अगर मैं पहाड़ के अंदर से चीरता हुआ किसी तरीके से चला जाऊं तो वही एक शॉर्टेस्ट पाथ होगा। तो इन टर्म्स ऑफ दूरी तो एक बात होगी, ये शॉर्टेस्ट पाथ है, डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, displacement is the shortest path. Number दो, it is a vector quantity. Number three, It it also represent the direction ठीक? और डिस्प्लेसमेंट क्या है? डिस्टेंस क्या है? It is a scalar quantity it represents the actual length of the path covered है ना? जितना मैं एक्चुअली चल के गया वो मेरा क्या बताएगा? डिस्टेंस को बताएगा। ये एक स्केलर क्वांटिटी है और ये कुछ भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है negative भी हो सकता है और नहीं डिस्टेंस नहीं हो सकता negative sorry displacement vector negative हो सकता है।
Negative zero.
कैसे? अगर मैं बोलूँ कि स्कूल से आपके घर की दूरी कितनी है तो भाई उधर से इधर देख लो तो फिर हेड की से टेल की तरफ़ देख रहे हो तो बोल दोगे सर माइनस एस या बोलूँ घर से स्कूल की दूरी कितनी है तो एस ठीक है? तो देखने के नज़रिए से हम बदल सकते हैं। जब देखेंगे तो नेगेटिव भी दिख सकता है और पॉजिटिव भी दिख सकता है। कौन? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर और वही डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होगा। कोई बच्चा नेगेटिव नेगेटिव चल सकता है? मैं बोलूँ माइनस टू मीटर चलो, चल पाओगे?
No sir.
No sir.
क्या मैं बोलूँ कि दुकान में जाओ और माइनस दो मीटर का कपड़ा ले आओ, सूट सिलना है। दो मीटर, माइनस दो मीटर का, ले पाओगे?
No sir.
No sir. Yes,
No sir.
कपड़ा नहीं ला पाओगे, थप्पड़ मुक्के, धक्के सब ले आओगे, बोलोगे यार ये पागल हो गया, इसको भगाओ यहाँ से दुनिया से। ये सब हो जाएगा, ठीक है? तो ये नहीं हो पाएगा लेकिन कि माइनस टू मीटर चल पाओ या माइनस दो मीटर कपड़ा ले आओ। क्यों बेटा? वो स्केलर क्वांटिटी है। We are not considering the direction. कपड़े में क्या डायरेक्शन? कपड़े में स्केलर है। अब दूध में माइनस दो लीटर कैसे हो सकता है? दूध तो दो ही लीटर हो सकता है, माइनस दो लीटर क्या है ना? तो scalar quantities can be only positive values, negative value यहाँ पे नहीं होगी डिस्टेंस में, और डिस्प्लेसमेंट में नेगेटिव वैल्यू हो सकती है। अब स्केलर के टर्म्स में स्ट्रिक्टली नहीं बोल रहे कि स्केलर नेगेटिव नहीं हो सकते, स्केलर भी नेगेटिव हो सकते हैं, बट यहाँ डिस्टेंस के टर्म्स में बोलो तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो डिस्टेंस क्लियर हुआ, डिस्प्लेसमेंट क्लियर हुआ। अब देखो ये आपको एक एनिमेशन दिख रही होगी, इसमें लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा है डिस्टेंस का एग्जांपल और दूसरा डिस्प्लेसमेंट का। पहले डिस्टेंस देखो, एक बंदे ने स्टार्ट किया पॉइंट जीरो से, चल के गया छठे सिक्स मीटर तक, फिर वापस घूम के वापस आ गया, तो इसने कितना कवर किया टोटल? बारह मीटर।
Six.
बारह मीटर।
भाई छह मीटर गया और छह मीटर उल्टा आ गया,
नहीं।
दो मीटर तक आया। वैसे इस एनिमेशन में तो दो मीटर तक आ रहा है। पहले छह मीटर गया इस डायरेक्शन में यहाँ तक, फिर वापस आया दो मीटर तक, तो सिक्स प्लस फोर, चार ये वापस आने का, ये चार है और ये छह है, तो क्या टोटल ट्रेवल इसने किया दस मीटर। तो दस मीटर क्या है? डिस्टेंस है, ठीक। और दूसरा देखो, ये स्टार्ट हुआ था किसी पॉइंट से, फिर घूम घाम के कहाँ पहुँचा?
स्टार्टिंग पॉइंट पे।
स्टार्टिंग पॉइंट पे पहुँच गया। तो फिर डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ? सेम सेम ही एनिमेशन है, इसमें भी क्या कर रहा है, दो पे आके रुक जा रहा है। तो पहले इसने पॉजिटिव डायरेक्शन में इसने कवर किया सिक्स मीटर और वापस ये आ गया चार मीटर वापस आ गया। तो इस केस में मेरा डिस्प्लेसमेंट अगर मैं लूँगा तो डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, बस ये वाली दूरी, तो ये क्या है? दो मीटर है। तो डिस्प्लेसमेंट दो मीटर ले लो, जिन बच्चों को ये फील हो रहा है कि सर ये तो ज़ीरो पे वापस आ जा रहा है तो फिर ज़ीरो ही है डिस्प्लेसमेंट। जो फील आ रही है आपको, मेन बात वो है कि अगर घूम फिर के उसी पॉइंट पे आ गया, जितना मर्ज़ी घूम फिर के आया तो लौट के बुद्धू घर को आए। अगर लौट के बुद्धू घर को आ जाते हैं तो फिर इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया? ज़ीरो, है ना?
ज़ीरो.
ठीक है। अब यही एग्जांपल यहाँ देख लो वेक्टर के टर्म्स में, कि वेक्टर के टर्म्स में लिखोगे तो इसको फटाफट देखो। एक बॉल थी ए पॉइंट से स्टार्ट हुई बी पॉइंट पे गई और फिर बी से घूम के या सी पे आ गई तो सी इसकी फाइनल लोकेशन है, ठीक है? तो अगर मेरे को डिस्टेंस निकालना है तो क्या मैं बोलूँगा कि ए से बी की दूरी जोड़ लो और बी से सी की दूरी जोड़ लो, जो इनका सम आएगा that is our distance covered अब क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी होगी तो हम सिर्फ़ मैग्नीट्यूड की बात करेंगे, यानी कि ए बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड जमा बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड। ए बी वेक्टर कौन सा है? ए से बी की तरफ़ जाने वाला वेक्टर, यानी कि वेक्टर ए बी। इसका मैग्नीट्यूड मतलब इस वेक्टर की लेंथ, मतलब कि दूरी between point A and point B. यही दूरी क्या रिप्रेजेंट करती है? ए बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड को, तो मैंने उसको ऐड किया। फिर बी से सी पे बॉल आई, तो बी से सी क्या होगा? बी से सी, बी से सी की तरफ़ आने वाला वेक्टर, तो बी से स्टार्ट हुआ, बी पे उसकी टेल है और ये सी है, तो this is nothing but B C vector. अब बी सी वेक्टर की जो लेंथ होगी that is nothing but the distance between या the length between B and C. तो ये हो गया बी सी वेक्टर का मैग्नीट्यूड यानी मॉडुलस में। इन दोनों को मैं जोड़ दूँगा तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ? डिस्टेंस कवर्ड की, distance covered by this ball. और वही डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो इसका वेक्टर सम ले लो, मैग्नीट्यूड छोड़ दो, सिर्फ़ बात कर लो वेक्टर सम की, कि सीधा वेक्टर ए बी को ऐड कर दो वेक्टर बी सी में, दोनों को ऐड कर दोगे तो फिर क्या आएगा? ए सी। भाई ए से बी ये वेक्टर था और बी से सी ये वेक्टर है, बी सी। बच गया कौन सा? अपोजिट डायरेक्शन में लो, ट्रायंगल लो को थोड़ा सा फील करके देखो, अपोजिट डायरेक्शन में यानी ए से बी की तरफ़ जाने वाला vector, and that is nothing but the resultant of vector A B and vector B C. इन दोनों का रिजल्टेंट यानी इन दोनों का वेक्टर सम। वेक्टर सम मतलब दो वेक्टर लिखे, उनके बीच में प्लस का साइन लगाया तो वेक्टर सम हो गया। वो कौन सा वेक्टर होगा? पॉइंट ए से पॉइंट सी की तरफ़ जाने वाला, पॉइंट ए से पॉइंट सी की तरफ़ जाने वाला वेक्टर ए सी। तो ए से स्टार्ट हुआ और सी पे गया, तो इसको बोलेंगे वेक्टर ए सी। ठीक है भाई, तो ये हो गया Displacement.
Yes sir.
और इसी कारण से डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। क्यों? ये मेरे को डायरेक्शन भी बता रहा है कि आप डिस्प्लेस किए, फाइनली कहाँ डिस्प्लेस किए, इनिशियल से जब आप फाइनल को कंसिडर कर रहे हो तो you are displacing yourself from point A that was the initial position to point C that was the final position. तो इन दोनों के बीच की दूरी और सेंस भी भाई ए से सी की तरफ, तो that is displacement. ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी ऐसे लिखेंगे।
अब चलते हैं आगे। हम्म पोजीशन वेक्टर, ये देखो ये वेक्टर्स में भी मैंने आपको बताया था कि पोजीशन वेक्टर वो होता है जो किसी भी पॉइंट पी की, किसी भी पॉइंट पी का कोऑर्डिनेट्स बताए या रेफरेंस बताए या दूरी बताए, किसके रिस्पेक्ट में, यूनिवर्सल ओरिजिन, जो सबके हिसाब से ओरिजिन है, यानी जीरो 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 के रिस्पेक्ट में कोई वेक्टर पॉइंट पी की पोजीशन बताए, that is called as position vector. Generally इसको आर से लिखते हैं और X I cap Y J cap Z K cap से लिखेंगे, ठीक। तो अब ये थ्री डी हो गया, थ्री डी में बात कर रहे हैं तो X I cap Y J cap Z K cap, और अगर वन डी में बात करें, सिर्फ स्ट्रेट लाइन की बात करें, तो वेक्टर are क्या, क्या होगा भाई, एक्स आई कैप, खत्म बात, क्योंकि हम एक ही डायरेक्शन की बात कर रहे हैं तो एक्स आई कैप। बाकी सब क्या होंगे, बाकी होगा zero J cap and zero K cap. तो ये, ये तो जीरो हो गए तो इनको छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, एक्स आई कैप लिख दो, तो वन, वन डी में ये होगा, ठीक है। अब बात करते हैं पोजीशन वेक्टर पहले डिस्कस हो गया था, समय नियावर्त करते हुए डिस्प्लेसमेंट पे जाते हैं। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या था, it is also telling me the position of point P two with respect to point P one. Point P two की position with respect to point P one बता रहा है, और कैसे बताएगा, रिस्पेक्टिव मैग्नीट्यूड्स को माइनस कर दो, final minus initial, final minus initial, final minus initial, यानी कि x two minus x one I cap, y two minus y one J cap and z two minus z one K cap. अब ये हो गया थ्री डायमेंशंस में, थ्री डी में डिस्प्लेसमेंट वेक्टर कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और वही वन डी की बात करो तो vector S will be nothing but x two minus x one I cap, खेल खत्म, because we are only considering one direction, और वन डायरेक्शन कोई सी भी हो सकती है, या तो आई कैप हो या वाई कैप हो या सॉरी आई कैप हो या जे कैप हो या के कैप हो, इन तीनों में से कोई एक ही पॉजिटिव होगी, यानी वही डायरेक्शन एक्टिव होगी, बाकी दोनों जीरो रहेंगी। तो ये हो गया डिस्प्लेसमेंट। अब एक क्वेश्चन है, इसको बच्चों अटेम्प्ट कर लो, एक बार ट्राई करो एक डेढ़ मिनट के लिए, फिर मैं समझा दूँगा, है ना। इसको अटेम्प्ट कर लो, जितने बच्चों को कंसेप्ट समझ आया या पहले से आता है वो कर लो, नहीं तो ट्राई सब लोग करो, है ना। कलम सब लोग चलाओगे, चाहे जिस मर्जी डायरेक्शन में चले, गलत चले सही चले, वो सही चलने लगेगी, but the basic requirement is कि सब इसको पढ़ो, जो तुम्हें समझ आए वो देखोगे यार क्या क्वेश्चन से समझ आया, उसको सॉल्व करो और हो सके तो आंसर निकालो। जिनका आंसर आ जाता है they should raise their hands. अभी 21 हुआ है, 23 पे मैं इसको समझाऊँगा, तब तक का समय आपको दिया, ट्राई करो सब। अब इसमें डायरेक्शन की बात है, डायरेक्शन अपने हिसाब से ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जनरली ये लेते हैं, ऊपर नॉर्थ होता है तो नॉर्थ के अपोजिट क्या होगा, साउथ। ये ऐसे हो गए तो इधर ईस्ट आएगा और इधर आएगा वेस्ट। तो आपको ये समझ आएगा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कैसे होता है। उस हिसाब से देखो क्वेश्चन देखो, ड्रॉ कर लो कि कहाँ से स्टार्ट हो गए कहाँ तक पहुँचा है, और उस हिसाब से आप डिस्प्लेसमेंट निकालो और डिस्टेंस निकालो।
डिस्टेंस कितने बच्चों का आ गया? Distance a boy starts from his home अपने घर से स्टार्ट करके कहाँ जाता है? 500 मीटर ड्यू साउथ यानी कि साउथ की तरफ़ 500 मीटर जाता है। फिर 400 मीटर वेस्ट की तरफ़ जाता है, फिर 200 मीटर नॉर्थ की तरफ़ जाता है। ठीक तो सबसे पहले कहाँ गया? साउथ की तरफ़ 500 मीटर। तो उसको चलाओ भाई, ये पॉइंट था होम का, H is the home point. H से स्टार्ट होके यहाँ से स्टार्ट हुआ साउथ की तरफ़, साउथ का है नीचे है, कितना चलाओ? 500 मीटर। ठीक है सर, 500 मीटर चला लिया, ये आया 500 मीटर। फिर 400 मीटर ड्यू वेस्ट, वेस्ट की तरफ, यहाँ से आने के बाद 400 मीटर गया वेस्ट की तरफ, वेस्ट मेरा लेफ्ट साइड था तो ये वेस्ट हो गया, कितना? 400 मीटर। फिर चलता है 200 मीटर ड्यू नॉर्थ, अब नॉर्थ की तरफ 200 मीटर, अब नॉर्थ का है ऊपर है, इधर 200 मीटर चल गया, ठीक है।
कहाँ पहुँच गया उसके बाद? पहुँच गया अपने स्कूल में, अपने स्कूल में पहुँच गया, एस पॉइंट पे मान लो। तो अब मुझे बताना है what is the distance covered and what is the displacement. तो डिस्टेंस तो भाई सीधा सीधा चल रहा है। डिस्टेंस का मतलब है कि जो आपने एक्चुअल पाथ ट्रेवल किया है उसको जोड़ दो। तो 500 मीटर ये था, ठीक, 400 मीटर ये था और 200 मीटर ये है। इन सबको जोड़ो तो डिस्टेंस क्या आएगा? Is equal to 500 प्लस 400 प्लस 200।
ग्यारह सौ
तो बात हुई क्या, 1100 मीटर।
ग्यारह सौ मीटर।
क्यों? क्योंकि एक स्केलर क्वांटिटी थी डिस्टेंस, तो सीधा सीधा एक मैग्नीट्यूड आएगा। मैग्नीट्यूड में क्या होता है, there is some numerical value and there is some unit, तो दोनों पूरे हो गए 1100 मीटर, ठीक है। तो ये आ गया डिस्टेंस। अभी बात करें डिस्प्लेसमेंट की कि डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तो डिस्प्लेसमेंट निकालने हेतु आप क्या करोगे, स्टार्टिंग पॉइंट से फाइनल पॉइंट की तरफ एक वेक्टर बनाओ, बिल्कुल सीधा, ये बन गया। स्टार्टिंग पॉइंट होम था और फाइनल पॉइंट स्कूल है, तो इनके बीच में एक वेक्टर बन गया। अब मुझे इस वेक्टर को डिफाइन करना है कि क्या वेक्टर होगा, क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट वेक्टर है ना। तो इस वेक्टर के अंदर दो चीजें होंगी बेटा, एक तो इसकी डायरेक्शन, डायरेक्शन मतलब थीटा, और दूसरा इसका मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड मतलब इस वेक्टर की लेंथ। तो अगर मैं ये दोनों डिफाइन कर दूँ तो this means मैं बता पाऊँगा कि कितना वेक्टर है और उसका क्या मैग्नीट्यूड है। तो लेंथ निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, एक कंस्ट्रक्ट करूँगा ऐसे लाइन इधर कर दी। अब मुझे एक ट्रायंगल नजर आया, आया ट्रायंगल नजर, दिखा एक ट्रायंगल जिसमें थीटा है और ये सब है। इस ट्रायंगल के अंदर मैं क्या करूँगा, इस ट्रायंगल के अंदर देखो ये ट्रायंगल नजर आएगा, ठीक है।
Yes sir.
इस ट्रायंगल में मैं अप्लाई करूँगा सारा का सारा फॉर्मूला वगैरह जो भी मुझे रिलेशन लगाने हैं ट्रिग्नोमेट्री के वो। तो मुझे बताओ आप लोग कि ये 200 मीटर था यहाँ से यहाँ की दूरी, और ऊपर से यहाँ एच से लेके नीचे तक ये 500 मीटर है, तो ये बच गया वो कितना है, ये वाली दूरी, ये ऊंचाई की 300 मीटर।
तीन सौ मीटर।
सही है भाई, सबको सबको एग्री कर रहे हो ना ये बात पे कि 300 है? तो इसको मैं लिख देता हूँ 300 मीटर, दो पाँच सौ माइनस दो सौ यानी कि 300 मीटर।
तीन सौ।
और ये नीचे वाली तो मुझे पता थी, नीचे वाली कितनी है इसी ट्रायंगल की लेंथ जो है
Four hundred.
चार सौ।
400 मीटर। तो इसको नीचे वाले को लिख लेता हूँ 400 मीटर। डिस्टेंस तो सबको समझ आ गया ना, डिस्टेंस में तो कुछ करना नहीं था, जोड़ना था वैल्यू उसको। तो ये 300 है और ये 400 है। अब मैं पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल करते हुए, क्यों? क्योंकि एक राइट एंगल ट्रायंगल है। क्यों है? बाय कंस्ट्रक्शन इटसेल्फ हमने उसको बनाया इस तरीके से है कि वो राइट एंगल बने।
Triangle.
तो अब मैं यहाँ एक पाइथागोरस भाई साहब ने एक वो दी थी हमें थ्योरम, उसका इस्तेमाल करते हुए can I find the length of this vector.
ये ब्लू कलर का जो Vector दिख रहा है, क्या आएगा बेटा?
Yes sir.
That will be अगर मैं इस वेक्टर को एस वेक्टर बोल देता हूँ और उसका मैग्नीट्यूड यानी कि उसकी लेंथ की बात करता हूँ तो that will be under root of 300 का स्क्वायर प्लस 400 का स्क्वायर। क्यों? क्योंकि दो लेंथ है, दो है भाई, परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर। तो हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर निकाल लो या फिर उसको अंडर रूट ले लो। अब देखो जिन बच्चों को पता है वो ऐसे भी निकाल सकते हैं। मैजिक ट्रायंगल नहीं बताया था आपको कि रेशियो किस फॉर्म में होंगी? Three four and five, three four और फाइव में होंगी। किसकी? जिसका एक एंगल होगा थर्टी सेवन डिग्री, दूसरा एंगल होगा फिफ्टी थ्री डिग्री और तीसरा एंगल होगा नब्बे डिग्री। अब मैंने बात करी थी आपको स्पेशली ज़ोर दे दे के बोला था कि भाई ये रेशियोज होंगी। रेशियोज का मतलब कि इसी अनुपात में हमारी और भी वैल्यूज हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल हर एक साइड को सौ से मल्टीप्लाई कर दूँ तो that will be a valid triangle, उसकी भी एंगल्स वही होंगे। देखो फील करो इस बात, अगर ये तीन था तो इसको तीन सौ लिख दो, ये चार था तो इसको चार सौ लिख दो, ये पाँच था तो इसको पाँच सौ लिख दो, फिर एंगल वही रहेंगे जो थे। यही तो बात होती है ट्रिग्नोमेट्री का मजा, यही तो है कि अगर रेशियो सेम है, अनुपात सेम है तो वैल्यू सेम रहेंगी। यहाँ 53 डिग्री आएगा। तो ये आपको मैजिक ट्रायंगल से दिख, दिख रहा है। अभी हम इसका इस्तेमाल करेंगे शॉर्ट कट ट्रिक के लिए, बट इसको है ना वैसे भी सोल्व कर लेंगे। जिन्होंने जैसे थ्री थ्री जा घिसा पिटा तरीका nine thousand plus नहीं फोर्टीन थाउजेंड फोर्टी
Nine hundred plus sixteen hundred sir sixteen hundred
बेटा तीन सौ है, तीन सौ और चार सौ है। हाँ ठीक है, अच्छा चार लिख दिया मैंने, okay okay okay, sorry sorry. हम्म तो चार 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 और चार सोलह और चार जीरो, तो ये हो गया। इन सबको जोड़ेंगे और अंडर रूट लेंगे तो हमारा आंसर आएगा पाँच सौ, ठीक है, पाँच सौ मीटर। तो ये आ गया वेक्टर की लेंथ, यानी कि ये दूरी जो है वो 500 मीटर होगी। बट अब मुझे थीटा भी निकालना है। क्या इस मैजिक ट्रायंगल से देख के कोई मुझे थीटा बता सकता है? भाई इस ट्रायंगल से कंपेयर करो, इस मैजिक ट्रायंगल से ऊपर आने वाली, ऊपर वाले ट्रायंगल को कंपेयर करो, क्या सेम ही ट्रायंगल है? 300 मीटर, 400 मीटर, 500 मीटर। तो जो ये Theta क्या होगा?
Fifty three degree.
तिरपन डिग्री, ठीक है।
Yes sir.
तो ये तो आ गया शॉर्टकट तरीके से। अब दूसरा तरीका क्या हो सकता है, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था कि when we wanted to find out the angle, वो कैसे निकलेगा बताओ। Tangent theta is equal to base upon tangent theta is equal to base upon, अरे बताओ, tangent theta is equal to perpendicular upon,
Base.
हाँ अब बोले, <laughs> मतलब मैं गलत बोल रहा था जानबूझ के, तो आप लोग बोल नहीं रहे थे, मैं ये चेक कर रहा था कोई तो बोले base upon hypotenuse. Okay, perpendicular upon base. अब परपेंडिकुलर क्या होता है? परपेंडिकुलर क्या होता है?
लेंथ
कौन सी लेंथ?
Sir three hundred.
जो थीटा है उसके जस्ट सामने वाली, उसको बोलते हैं अपोजिट या फिर परपेंडिकुलर।
सर फाइव हंड्रेड
नहीं नहीं फाइव हंड्रेड नहीं फोर हंड्रेड।
नहीं परपेंडिकुलर।
हाँ परपेंडिकुलर फोर हंड्रेड होगा ना भाई, थीटा के जस्ट सामने वाली। तो थीटा कहाँ है? थीटा तो ये है ना बेटा, एच इस इस वाले पॉइंट पे इधर है थीटा, तो इसके जस्ट सामने वाली यानी अपोजिट साइड को बोलते हैं परपेंडिकुलर, उसके एडजेसेंट वाली को बोलते हैं बेस।
Yes sir.
तो यहाँ पे बेस थ्री थ्री हंड्रेड है और परपेंडिकुलर क्या है? फोर हंड्रेड है। कर पाए फील? गलती तो नहीं कर दी यार, सही किया है।
Yes sir.
थीटा की वैल्यू क्या आ रही है? Theta perpendicular is four hundred divided by ये है थ्री हंड्रेड, तो ये क्या आएगा मेरा? फोर बाई थ्री। कुछ तो गलत कर दिया भाई लग रहा है, पर ठीक है चलो चलते हैं। इसके बाद फोर बाई थ्री है ना, हाँ सही है, मैं सोच रहा टेंजेंट में, तो फोर बाई थ्री के हिसाब से देख लो, अगर इधर ये आने के बाद ये फोर बाई थ्री तक पहुंच पाए ना, four four hundred by three hundred तक सब पहुंच पाए ना।
Yes sir.
Yes sir.
अब इसको अब अब इसको मैं मिटा के आपको आंसर दिखा देता हूँ, ये वाला लास्ट स्टेप जो है वो आपको आंसर में दिख जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
अब देखो, अरे चल जा, हाँ हाँ, तो इसके बाद क्या आएगा, टेंजेंट थीटा मुझे चल गया कि 400 बाई थ्री है, उसमें थीटा निकालने के tan inverse four by three लूंगा। अब यहाँ धुआं हो जाओगे अगर मैजिक ट्रायंगल नहीं पता तो, tangent inverse of four by three. जिनको ये याद था कि ऐसा ट्रायंगल जिसकी एक साइड तीन सौ थ्री है, दूसरी फोर है, तीसरी फाइव है, उसको ये पता था कि ये थर्टी सेवन डिग्री है और ये फिफ्टी थ्री, वो धड़ाक से फिफ्टी थ्री लिखेगा और ऑप्शन टिक कर देगा। नहीं पता तो आप टेंजेंट इनवर्स निकालो, कैसे निकालोगे वो आप जानो, कैलकुलेटर तो अलाउड होता नहीं है। तो फोर बाई थ्री का टेंजेंट इनवर्स फिफ्टी थ्री डिग्री होता है, तो सीधा सीधा हो जाएगा, ठीक है बेटा। चलो अब आज की क्लास समाप्त करते हैं यहीं पे। जिनको समझ नहीं आया वो डाउट कल पूछेंगे अब, है ना, सब लोग अभी डिनर कर लेते हैं, फिर मिलेंगे कल की क्लास में। अभी डाउट है तो थोड़ा बहुत पूछ सकते हो, छोटा मोटा डाउट है तो।